नमस्कार, D5 Channel Hindi देख रहे सभी दर्शकों का मैं धर्मेंद्र संधू स्वागत करता हूं। नशे की बात की जाए, नशा और नाश एक जैसे ही शब्द हैं, लेकिन इनका अर्थ विभिन्न व अलग निकलता है। कारण यह है कि नशा जिस घर में जाता है उसको बर्बाद करने में कोई भी कसर नहीं छोड़ता। लेकिन नशा कैसे छोड़ा जा सकता है? ना तो आपको अस्पताल जाने की ज़रूरत पड़े, ना आपको किसी भी प्रकार की ऐसी दवाई की ज़रूरत पड़े कि आपको ताउम्र वो दवाई खानी पड़े। तो किस प्रकार से नशा छोड़ें? खासकर बात की जाए हमारे हिंदी क्षेत्रों की, जहाँ पर हिंदी बोली जाती है, जहाँ पर बहुतात में हिंदू समुदाय से संबंधित लोग रहते हैं, वहाँ पर शराब के नशे का चलन देखने को मिलता है। शराब घर को बर्बाद करती है, इससे कैसे बचा जाए तो इसके बारे में बातचीत करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मिस्टर subhash goyal जी। सबसे पहले उनका स्वागत करते हैं। गोयल जी, स्वागत है आपका।
धर्मेंद्र जी आपका भी और जितने भी दर्शक अपना चैनल देख रहे हैं सभी को मेरी तरफ से बहुत ही प्यार भरी नमस्कार, सत श्री अकाल।
गोयल साहब, अक्सर आपके पास हम आते हैं तो एड्रेस भी एक बार बता देते हैं कि सेक्टर चौवालीस डी और इसमें आपको वरदान आयुर्वेदिक सेंटर के बोर्ड लगे हुए दिखेंगे। आप आएँ और सुभाष जी आपको इसी प्रकार मिलेंगे जिस प्रकार मेरे साथ बैठे हुए हैं, और नशा आपका गुप्त रूप से ही छुड़वा दिया जाएगा और आपकी कोई भी पहचान नहीं होगी। आप फ़ोन पे भी बात कर सकते हैं। और नशे की शराब की बात की जाए तो शराब काफ़ी घातक सिद्ध हो रही है आज की युवा पीढ़ी के लिए। और युवा की बात करें तो कोई भी नशा होता है वो कभी भी उम्र नहीं देखता। जो युवा हो गया वो अगर बच निकला तो बच निकला, चपेट में आ गया तो आ गया। लेकिन आप किस प्रकार से इस समस्या का समाधान करते हैं?
ऐसा है धर्मेंद्र जी, अपने जो पेशेंट आते हैं ज़्यादातर शराब के नशे से प्रॉब्लम होती है।
जी।
शराब या गुटखा, खैनी, तम्बाकू, ऐसी चीज़ें ज़्यादा।
हम्म।
और पेशेंट ज़्यादातर आते हैं अपने पास महाराष्ट्र से
हम्म।
और दूसरा कहो कि छत्तीसगढ़, एमपी, यूपी, बिहार, गुजरात, और एक मैंने देखा उड़ीसा साइड के, अंडमान निकोबार साइड के, मतलब काले पानी तक के पेशेंट चंडीगढ़ जब आते हैं, आ, मुझे लगता है कि वाकई हमने कुछ ना कुछ दुनिया के लिए ऐसा किया है कि जो लोगों का ऐसे फेथ बन रहा है।
हम्म। जी। जी।
और मैंने ज़्यादातर देखा कि दिल्ली में और ये अपना मथुरा साइड, ऐसी जगहों से शराब के लोग ज़्यादा परेशान हैं।
जी।
तो शराब जो है, शराब छुड़ाने के लिए हम कभी भी काम नहीं करते थे। हम नवंबर 2005 से लोगों को नशे छुड़वा रहे थे, लेकिन शराब छुड़ाने की कभी मन में बात ही नहीं आई, क्योंकि शराब एक ऐसा नशा है जो कोई छोड़ना ही नहीं चाहता।
जी। जी।
अच्छा, चाहता है लेकिन शो नहीं करता। अब जैसे कोई अफीम है, स्मैक है, हेरोइन है, कोई इस तरह का नशा लेता है, वो आके आकर के कमिट कर देता है कि जी मुझे नशा छोड़ना है।
हम्म। जी।
जो शराब पीता है वो इंसान कभी भी शराब छोड़ने को तैयार ही नहीं होता, जबकि छोड़ना चाहता है, कमिट नहीं करता।
जी।
तो उसको फिर बिना बताए छुड़ाने का फार्मूला वो हमारे पास नहीं था।
हम्म।
तो फिर जा कर के धीरे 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 सन 2011-12 की बात है,
जी।
ऐसे कोई नॉर्मली हमारे वैद्य एक अपॉइंट किए थे हमने, आज भी वो हमारे साथ ही काम करते हैं।
जी।
उन्होंने बताया कि जी गोयल साहब एक दवाई आती है जिसको हम आयुर्वेद के माध्यम से विदाउट एनी साइड इफ़ेक्ट लोगों को बिना बताए शराब छुड़ा सकते हैं।
जी।
एक ना आयुर्वेद के वैद्य अपन ने यहाँ पे नियुक्त किए 2011-12 में जा कर के, तो उन्होंने फिर बताया कि गोयल साहब शराब जो बिना बताए छुड़ाई जा सकती है और वो भी बिल्कुल आयुर्वेदिक सिस्टम से हर्बल प्लांट्स के द्वारा दवाई बना करके, तो उसको ड्रॉप्स में देना होगा, पेशेंट को देना होगा कि 10 ड्रॉप डेली, 10 बूंद डेली उसको देने हैं, और वो किसी भी खाने पीने में डाल सकते हैं, दूध, दही, लस्सी, दाल, सब्जी, मतलब कोई पाउडर या कोई गोली या कैप्सूल नहीं था, वो लिक्विड फॉर्म में थी।
जी। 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 जी।
दवाई बनाई गई जी, समय लगा, काफ़ी समय लगा, 5-6 महीने लगे उस चीज़ को, और बहुत सारे आध्यात्मिक चैनलों पे फिर फिर बहुत सारे अखबारों के माध्यम से आर्टिकल दिए गए कि शराबी को बिना बताए अगर शराब छुड़ाना चाहते हैं तो संपर्क करें। लोगों ने संपर्क किया। उसके बाद वो दवाई इतनी फेमस हुई कि अगर किसी के घर में कोई इंसान शराब पीता है तो पहले 3 महीने वो दवाई हम देते हैं और 3 महीने में हमारा पेशेंट जो है वो शराब पीना बंद कर देता है। उसके बाद उसको 3 महीने हम दवाई और देते हैं ताकि वो दोबारा कभी भी शराब की तरफ मुंह न कर पाए।
जी।
6 महीने कंप्लीट करवाते हैं। ये दवाई हमारी इंडिया में और अब्रॉड में भी जाती है, लेकिन अब्रॉड में हमें दिक्कत आई कि वहाँ लिक्विड नहीं जाता था, तो वहाँ के लिए फिर इसको ड्राई फॉर्म में तैयार किया गया, इसको पाउडर फॉर्म में तैयार करके कैप्सूल रूप में डाला गया कि एक कैप्सूल को खोल करके उसका पाउडर किसी भी डाइट में मिला के दिया जा सकता है।
जी। जी।
तो अब्रॉड में प्रॉब्लम फिर ये थी कि वहाँ की जो शराब है और जो हमारे इंडिया की जो शराब है, इसकी क्वालिटी का बहुत डिफरेंस था।
जी। जी।
मतलब वो प्योर क्वालिटी और यहाँ की अब मिलावट वाली भी कह सकते हैं, या देसी, कोई ठर्रा, कोई कहाँ, कोई कैसी, कोई घर की बना के पीता है, हर तरह की। तो यहाँ के लिए जो मेडिसिन थी वो लिक्विड मेडिसिन सूट करती थी और फ़ॉरेन में फिर हमने वो कैप्सूल रूप में दी और इन दवाइयों का जो फ़ायदा मिला उससे मन को बड़ा सुकून मिला कि हम जो अफीम, स्मैक, हेरोइन, कोकीन वगैरह जो चिट्टे के नशे करते थे लोग, वो तो हमारे से संतुष्ट होते ही थे।
जी।
साथ साथ अब शराब पीने वाले लोग भी जो हैं वो शराब छोड़ गए हैं और छोड़ रहे हैं।
जी।
और दूसरा ये है कि जो लोग गुटखा खैनी खाते थे उनको तो घर बैठे बिठाए हम कुछ दवाइयाँ बताते हैं, कुछ चीज़ें बताते हैं, चुटकियों में छूट जाता है।
जी।
उसके लिए हम ज़्यादातर पेशेंट को समय लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो वो बड़ा गुड नुस्खा जो है वो घर पे प्रोवाइड करते
जी। अच्छा गोयल साहब, यह भी देखा जाता है कि जिस प्रकार से हमने शराब का जिक्र किया है तो शराब के साथ ही अन्य नशे भी होते हैं, वो भी छुड़वाए जा सकते हैं। और सबसे बड़ी जो समस्या आती है कि जो भी पेशेंट होता है वो बोलता है कि मैंने शराब छोड़ दी है, मैंने नशा छोड़ दिया है, मैंने दवाई खानी शुरू कर दी है, लेकिन जो इंटरनल वीकनेस आनी शुरू हो जाती है, जिस प्रकार से कहें कि जो संबंध बनाने में उसको दिक्कत आती है, परेशानी आती है, तो उसके लिए क्या समाधान है जी?
हैं। उसके लिए हम उनको देते हैं बहुत सारी चीज़ें। एक तो एक्शन प्राश है।
जी।
एक्शन प्राश जो है वो पाउडर है, ग्रैनुअल है, तो उस ग्रैनुअल को दूध में डाल के लें, बहुत गुड रिजल्ट आता है।
जी।
और उससे बीरज को मतलब वो वीर्य को काफ़ी थिक बना देता है, गाढ़ा बना देता है और उसकी क्वालिटी अच्छी हो जाती है, ब्लड की क्वालिटी अच्छी हो जाती है। और जो लोग कहते हैं इरेक्शन की, ईडी की प्रॉब्लम है या समय की प्रॉब्लम है, उनके लिए हमारा एक्स प्लस गोल्ड कैप्सूल आता है, वो हम साथ में देते हैं।
जी। जी।
एक कैप्सूल डेली उन्होंने लेना होता है, किसी भी समय ले सकते हैं। और भोग से दो तीन घंटे पहले तो हम वैसे कहते हैं कि रात को सोने से दो तीन घंटे पहले आप लो। तो एक्स प्लस गोल्ड जो कैप्सूल है वो बहुत कमाल का रिजल्ट देता है। जिन लोगों को डायबिटीज़ है, जोड़ों में दर्द है, हाई बीपी रहता है, लो बीपी रहता है और बहुत सारी शारीरिक समस्याएं रहती हैं, और उनको अगर अपनी मैरिड लाइफ को अच्छा बनाना है, गुड जीवन जीना है, तो विदाउट एनी साइड इफ़ेक्ट वो एक्स प्लस गोल्ड कैप्सूल और एक्शन प्राश जो है हमारा ग्रैनुअल, उसका सेवन कर सकते हैं।
जी।
पाउडर फॉर्म में है, कोई हमने च्यवनप्राश को ही एक्शन प्राश के रूप में दिया है ताकि उसको बड़े बूढ़े सब खा सकें।
जी। बिल्कुल गोयल साहब, आपने जो कदम उठाया हुआ है उसकी पूरी सराहना हो रही है। कारण यह है कि नशे ने घर बर्बाद किए हैं, लेकिन आपने एक ऐसा मकसद लिया है जिसको लेकर आप चले हुए हैं कि हर घर को मैंने नशा मुक्त करना है। मुख्य रूप से शराब का सेवन करने वाले ये वीडियो देख रहे हैं तो एक बार गोयल साहब से ज़रूर संपर्क करें, बात करें, परिवार भी आकर मिल सकते हैं और आपका कोई भी प्रकार का कोई भी ट्रीटमेंट यहाँ पर होगा तो उसको पूरी तरह से गुप्त रखा जाएगा। आपकी कोई भी जो जानकारी है वो किसी को भी नहीं दी जाएगी, इसलिए आप आएँ, कॉल करें, कॉल करके आप घर बैठे भी ये दवाइयाँ मंगवा सकते हैं। गोयल साहब, आप कार्यक्रम का हिस्सा बने, आपका बहुत बहुत धन्यवाद है।
जी धर्मेंद्र जी, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। और जितने भी दर्शक इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, सब एक बात ज़रूर नोट कर लें कि हमें अगर आपने हमारे प्रोडक्ट को परचेज़ करना है, डायरेक्ट तो आप आ ही सकते हो, कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन हमारी जो साइट है W W W dot Vaidyavan dot com, ये स्क्रीन पे लिखी है, इस साइट पे जा कर के भी आप इन सभी प्रोडक्ट्स को आप परचेज कर सकते हो, घर बैठे बिठाए इनको हासिल कर सकते हो। धन्यवाद।
जी बिल्कुल जी, गोयल साहब के साथ अगले एपिसोड में फिर से नए विषय के ऊपर, नई किसी समस्या के ऊपर चर्चा लेकर हाजिर होंगे। फिलहाल इजाज़त दीजिए, धन्यवाद।